Hello friends, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी। तो आज हम अपने kitchen में लेके आए हैं breakfast recipe जो सुपर सॉफ्ट और सुपर टेस्टी बनके तैयार होने वाला है। बहुत ही हेल्थी तरीके से हम इसे बना के तैयार करने वाले हैं, जो कुछ ही मिनटों में बन के तैयार हो जाएगा और काफ़ी स्पंची जो है हमारी रेसिपी बनके तैयार होने वाली है। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमें लेना है एक मिक्सर जार, उसमें हम डाल देंगे एक कटोरी सूजी। तो यहाँ पर सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, बारीक वाली या मोटे दाने वाली, कोई भी सूजी ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पर पूरे एक कटोरी ली है सूजी और इसमें अब हम डाल देंगे दही। तो दही की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मतलब जिस कटोरी से सूजी ली थी ना, उस कटोरी से आधी कटोरी दही है। दही खट्टी वाली भी मतलब चल सकती है और मीठी वाली भी दही आप ले सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे पानी। पानी डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच के करीब नमक, मतलब कि स्वाद अनुसार नमक। चार से पाँच डाल देंगे इसमें हरी मिर्च। इससे क्या होता है कि नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर हम डालेंगे एक चम्मच चीनी। चीनी का भी बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो अब इसे हम कवर करके क्या करेंगे ना, इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर सूजी और दही का बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको एक बर्तन में निकाल लिया है। सूजी का पेस्ट हमारा एकदम स्मूथ बनके तैयार हुआ है। तो यहाँ पर जार में क्या है ना, थोड़ी सी सूजी लगी हुई है। तो इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा डाल के पानी और इस जार को भी मैं धुल के निकाल लूँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया, ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। अब इसके बाद हम ये क्या करेंगे ना, इसे हम अच्छी तरह से पानी और सूजी को मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए रखेंगे रेस्ट पे, ताकि सूजी अच्छी तरह से खिल जाए। तब तक हम बाकी की तैयारी भी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे मिक्स कर लिया। अब इसे हम कवर करके दस मिनट के लिए रख देते हैं रेस्ट पे। तब तक हम क्या करेंगे ना, इसमें ऐड करने वाली बाकी चीज़ों को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है प्याज और टमाटर। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं ना, अपने पसंद के, जैसे कि आपके घर में जो भी मौजूद सब्जियाँ हैं, आप इसमें कोई भी सब्जी ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें सिर्फ क्या है, प्याज और टमाटर ही ऐड करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, मैं पूरा हिस्सा नहीं डालने वाली हूँ, सिर्फ आधा ही प्याज इसमें ऐड करूँगी। प्याज और टमाटर को हम यहाँ पर बारीक बारीक यहाँ पर कट कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सारी सब्जियों को कट कर लेते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
अब हमने यहाँ पर प्याज को कट कर लिया है और आधा प्याज हमने उठा के साइड में रख दिया है क्योंकि हम यहाँ पर आधे प्याज ही यूज़ करने वाले हैं। अब इसी तरह से हम टमाटर को भी बारीक बारीक यहाँ पर कट कर लेंगे। टमाटर और प्याज डालने से हमारी जो रेसिपी ना बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होने वाला है। तो यहाँ पर मैंने धनिया को भी बारीक बारीक कट कर लिया है। अब इन सब चीज़ों को हम उठा के साइड में रख देंगे। और हमने जो दही और सूजी को मिक्स करके रखा है ना, अब उसमें हम क्या करेंगे ना, प्लेट को हटाएंगे। पहले इसे हम अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि सूजी बहुत ही अच्छी तरह से खिल गया है और पहले से थोड़ा सा थिक भी हो गया है बैटर। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई सब्जियाँ। सब्जियाँ डालने से क्या होगा कि हमारी ब्रेकफास्ट रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटी हुई धनिया, टमाटर, प्याज सारी चीज़ों को यहाँ पर ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद अब इन सारी चीज़ों को हम खूब अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, जब हम सब्जी इसमें डालेंगे ना तो बैटर हमारा और भी थोड़ा सा थिक हो जाएगा। सब्जियां मिक्स करने के बाद अब यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। इससे क्या होगा कि हमारा नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसे हमें ना तो तड़का लगाने की ज़रूरत पड़ेगी और ना तो इसमें हमें अलग से कुछ और ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगा। जब हम सारी चीज़ें सब इसमें डाल देंगे ना तो अलग से हमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अब इसके बाद लास्ट में हम क्या करेंगे ना, इसमें हम डाल देंगे इनो का एक पैकेट। तो यहाँ पर मैंने पूरा एक पैक यूज किया है। इनो डालने के बाद अब उसके ऊपर हम डाल देंगे एक से दो चम्मच पानी। पानी डालते ही आप देखेंगे कि इसमें काफ़ी बबल्स बनने लगा है। अब इसे हम तुरंत ही मिक्स कर लेंगे। इनो को हमें पहले नहीं डालना है, इनो को हम सबसे लास्ट में यहाँ पर डालेंगे। तो यहाँ पर अब इसे हम रख देंगे साइड में। यहाँ पर मैंने एक ही साइज़ की तीन कटोरी ले रखी है, उस पर मैंने पहले से ही जो है ऑयल ग्रीस करके रख लिया है। आप जिस बर्तन में इसे सेट करने के लिए रखिए ना, उसे पहले से ही ग्रीस कर लीजिए। फिर उसके बाद जो है ना बैटर में इनो ऐड करिए। तो यहाँ पर मैंने तीनों कटोरियों में बराबर बराबर बैटर डाल दिया है। कटोरी को हमें भर के नहीं डालना है, कटोरी थोड़ी खाली रखना है, क्योंकि जब हमारा नाश्ता बनेगा ना तो काफ़ी फ्लफी बनेगा। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने कटोरी में बराबर बराबर डाल दिया और कटोरी को खाली भी थोड़ा सा रखा हुआ ही है। अब हमने कढ़ाई क्या किया है ना, गैस पे एक बर्तन में, मतलब कि मैंने तो कढ़ाई में रखा है, आप किसी भी बर्तन में पानी रख सकते हैं, उसमें पहले से ही पानी रख दीजिए गर्म होने के लिए। तो मैंने यहाँ पर पहले से ही गैस पे एक कढ़ाई में पानी रख दिया, तब पानी अच्छी तरह से गर्म हो रहा है और उसके ऊपर एक छन्नी वाला इस तरह से बर्तन रख दिया है। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा, पानी में उबाल आने लगेगा ना, तो हम इस छन्नी वाले बर्तन पे तीनों कटोरियों को अच्छी तरह से सेट कर देंगे। आप इस रेसिपी को कटोरी में, प्लेट्स में, थाली में, किसी भी चीज़ में बनाइए, बहुत ही टेस्ट, मतलब कि बहुत ही अच्छी तरह से सेट होता है। अब इसको हम रखने के बाद इसे एक बड़ी थाली से कवर करके इसको पंद्रह मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको बॉईल होने देंगे, मतलब कि स्टीम होने देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि पंद्रह मिनट बाद जब मैंने थाली को हटाया है तो ये देखिए हमारा नाश्ता काफ़ी फ्लफ़ी बना हुआ है। ये देखिए, अब एक बार हम इसको जो है ना चेक भी कर लेंगे कि नाश्ता हमारा अंदर तक पका हुआ है कि नहीं। तो मैंने इसमें क्या किया है ना, एक चाकू डाल के मतलब इस तरह से इसको मैंने चेक कर लिया है। चाकू देखिए अब काफ़ी चिकना निकल रहा है, यानी हमारा नाश्ता जो है अंदर तक पक गया है। अब यहाँ हम क्या करेंगे ना, एक एक करके सारी कटोरी जो है ना इसमें से हम निकाल लेंगे और बाकी के जो बचे हुए बैटर है ना उसे भी हम इसमें डाल देंगे सेट होने के लिए। तो यहाँ पर मैंने नाश्ता बना के रेडी कर लिया है कुछ इस तरह से। मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगी, जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो ये अपने आप ही कटोरी को साइड से छोड़ देगा। इसको हमें तुरंत नहीं निकालना है, नहीं तो क्या होगा कि नहीं नाश्ता हमारा बीच में से टूट जाएगा। जब नाश्ता थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो आप इसे चाकू से किनारे को छुड़ा लीजिए या हाथों से छुड़ा लीजिए, बहुत ही आसानी से ये कटोरी से बाहर निकल जाता है। ये देखिए काफ़ी फ्लफ़ी और काफ़ी जालीदार हमारे जो है यहाँ पर ब्रेकफास्ट रेसिपी बनके तैयार हो गया है, वो भी कुछ ही मिनटों में, वो भी बहुत ही हेल्थी तरीके से। अब इसी तरह से हम बाकी की कटोरियों में से भी सारी पीसेस निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए सुपर सॉफ्ट हमारी रेसिपी यहाँ पर बनके तैयार हो गई है। तो अगर आप चाहे तो इसमें इसको मतलब कि इसी तरह से चटनी के साथ खा सकते हैं, लेकिन हम इसमें थोड़ा सा लगाने वाला तड़का ताकि जो है कि हमारी ब्रेकफास्ट रेसिपी थोड़ी और भी टेस्टी हो जाए। तो हमने तवे पे डाल, डाल दिया है एक चम्मच ऑयल और अब इसे हम गर्म होने तक थोड़ा सा वेट करेंगे। तवे पे हमने तेल को अच्छी तरह से फैला दिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब राई। राई डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और सफ़ेद तिल। इससे क्या होगा कि नाश्ता हमारा काफ़ी जो है टेस्टी लगेगा खाने में। अगर आप चाहे तो आप इस तड़के को स्किप कर सकते हैं, ऐसे ही इसको आप अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, तब भी नाश्ता हमारा बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो यहाँ पर मैंने सारे तड़के डाल दिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़े से डाल दिए कड़ी के पत्ते। इसे हम तवे पे खूब अच्छी तरह से चारों तरफ से फैला लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे ना, एक एक करके सारी पीसेज इस पर हम डाल देंगे और पीसेस को हम घुमा घुमा के पकाएंगे ताकि चारों तरफ से हमारी पीसेस खूब अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर ये देखिए मैं इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी। अगर आप इसे क्रिस्पी करना चाहते हैं तो आप इसको थोड़ी और देर तक इसको पकाइए, थोड़ी सी क्रिस्पी कर लीजिए तो और भी टेस्टी लगेगा। ये देखिए आप इसका कलर देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे जो है ब्रेकफास्ट रेसिपी कितनी टेस्टी बनके तैयार हुई है। तो अब इसे हम क्या करेंगे ना, इसे दूसरी साइड से भी पलट देंगे। दोनों साइड से हम इसको पलट पलट के अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए सेक लेंगे। तीन तीन से चार मिनट सेकने के बाद हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे। इससे क्या होगा कि नाश्ता हमारा देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी इसमें स्वाद आएगा। तो ये देखिए मैंने तीनों पीसेस पे ऊपर से भी थोड़ी सी लाल मिर्च छिड़क दी है। तो यहाँ पर हमारी ब्रेकफास्ट रेसिपी बनके तैयार हो गई है। अब इसे हम क्या करेंगे, एक प्लेट पे निकाल लेंगे और इसके साथ आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ खा सकते हैं। धनिया, पुदीना या तो नारियल की चटनी या मूंगफली की चटनी के साथ खाइए, आपको बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। सुपर सॉफ्ट सुपर टेस्टी हमारी ब्रेकफास्ट रेसिपी बनके तैयार हो गई है, वो भी सिर्फ एक कटोरी सूजी से। इसे बनाना बहुत ही आसान है, काफ़ी स्पंजी और काफ़ी जो है ना टेस्टी हमारी ब्रेकफास्ट रेसिपी बनके तैयार हो गई है।
तो आप भी एक बार इस तरह से ब्रेक, इस ब्रेकफास्ट रेसिपी को बनाइए, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हाँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा थैंक यू।